Hello and welcome back to my channel friends. आज के इस वीडियो में हम लोग जा रहे हैं फेमिना वाली गली, जहां पे लगा है रमज़ान स्पेशल स्ट्रीट मार्केट। इस वीडियो के अंदर मैं फेमिना के अंदर जाकर वीडियो लेने वाली हूं, तो दिल थाम के रखे। फेमिना में not allowed है, फिर भी हम जा रहे हैं फेमिना के अंदर। आज हिम्मत करके देखते हैं क्या होता है। एंड ये स्ट्रीट पे ऐसी शॉप्स कई सारी मिल जाएंगी, ये भी मैं आपको दिखाते हुए चलूंगी। ये है फॉर 350 400 रुपीज़। ये फ्रॉक्स की कीमत मैंने नहीं पूछी। ऑलराइट, यहाँ पे एक छोटी सी स्टॉल लगी थी जिसमें आ, इनके पास पायल मिल रही थी। ये पायल बहुत दूर से बहुत ही अच्छी चमक रही थी, तो इसकी कीमत थी सौ रुपये। ऐसे कई सारी दुकानें आपको ये पूरे मार्केट में लगे हुए दिखने वाले हैं। ये है करीना फैशन, इसके बाजू में है फेमिना। करीना का भी डिज़ाइन आप चेक कर लीजिए। ये वेलवेट में गाउन मिल रहा है। यहाँ पे देखिए दुपट्टा नेट का है, इसके बाजू में भी गाउन है, फ्रंट ओपन वाला शायद ये गाउन है। एंड ऐसे कई सारे डिज़ाइन है इसके अंदर। और इस करीना के बाजू एक छोटी सी दुकान थी जहाँ पे आपको कफ्तान मिल रहे थे। कॉटन मटेरियल, सिंथेटिक मटेरियल, हर मटेरियल में मिल रहे थे, जिसकी कीमत थी ओनली 400 एंड बहुत ही अच्छे थे। यहाँ पे देखिए मटेरियल क्वालिटी अगर आपको पसंद आ रहा है तो आप ले सकते हो ओनली फॉर 400 रुपीज़। तो चलिए हम लोग फेमिना के अंदर जाने वाले हैं अभी, तो पता नहीं क्या होगा अंदर। यहाँ पे बाहर का डिज़ाइन देखिए, और चोरी चुपके हमने वीडियो ऑन कर लिया है। यहाँ पे देखिए अंदर का डिज़ाइन, ये ड्रेस था कुछ 9000 रुपये का। एंड ये वाला भी देखिए, येलो वाला मुझे जो मैंने पहले दिखाया बहुत ही ज़्यादा पसंद आ रहा था, और ये वाला भी बहुत ही अच्छा था। अंदर वाले डिज़ाइंस जो होते हैं स्टार्टिंग 9000 से शुरू होते हैं। और ये देखिए 50% वाले सेल में से मेरे मम्मी को ये वाला बहुत ही ज़्यादा पसंद आ रहा था। इसकी कीमत थी कुछ ढाई हज़ार रुपये, आफ्टर डिस्काउंट 1300 कुछ हो जाता ये। एंड ये देखिए बाहर का काउंटर, बहुत ही ज़्यादा भीड़ थी, वीडियो भी नहीं ले सकते थे। ये है अगेन बाहर का डिस्प्ले। तो हमने बाहर आ गए। इस बार हमने हमें किसी ने नहीं पकड़ा या किसी ने नहीं रोका, बट हमने ज़्यादा वीडियोग्राफी अंदर नहीं की, क्योंकि अगर पकड़े जाते तो सबके सामने थू फजीती हो जाती। That means हमें बहुत ही you know सबके सामने चिल्ला देते या गुस्सा कर देते। ओके, सो यहाँ पे देखिए ये आ, फेमिना के बाहर ही ये दो सौ दो सौ रुपये में ये भैया फ्रॉक बेच रहे थे। एंड उसके आगे थोड़ा सा जैसे आप जाओगे तो आपको ये 1500, can you believe it is only for 1500 में ये छोटी सी स्टॉल लगी थी। और इसी के बाजू ये दुकान में मुझे ये गाउन बहुत ही अच्छा लग रहा था, ये पीच कलर का गाउन। ये वाली दुकान में आपको 1500 के घाघरे, शरारे, गाउन सारा 1500 के रेंज में मिल रहा था। आप यहाँ पे आके चेक करके ले सकते हो, बहुत ज़्यादा वैरायटी है और आने वाली भी है यहाँ पे।
आइए और भी आठ दिन है, आठ दिन नहीं, I am sorry, five six days है, आकर खरीदिए। और यहाँ पे कुछ साढ़े तीन सौ रुपये में ब्रांडेड कुर्ते मिल रहे थे। ये वाला बच्चा कितना अच्छे से पुकार रहा था, आइए ली, लीजिए एंड ऑल। इतना छोटा सा बच्चा है, ऑलमोस्ट मेरी बेटी के उम्र का ही है, बट इतना अच्छे से ये बोल रहा था। पता नहीं इन लोगों में इतनी हिम्मत और बोल्डनेस कहाँ से आती है। ये वाला देखिए, ये है घर में बिछाने वाले कालीन, या आप इसको मैट भी कह सकते हो। ये भी सेल हो रहे थे on the road. Three fifty rupees में ब्रांडेड शूज़, चप्पल, सैंडल्स मिल रहे थे, बट ये पूरा ओल्ड स्टॉक था, देख कर ले। ओके, ये एक दो बार पहनने के बाद इसके छिलके निकलने लगते हैं एंड ऑल। यहाँ पे आपको ऐसे दो सौ तीन सौ रुपये में ऐसे ड्रेसेस मिल रहे थे, इसको भी आप चेक करके ही लेना। ओके, कहीं कुछ डैमेज हो या क्या पता नहीं। और उसके आगे ऐसे छोटे मोटे स्टॉल्स जहाँ पे आपको बच्चों के कपड़े मिल रहे थे पाँच सौ छः सौ रुपये में, एंड ऐसे दस बीस रुपये वाले इयररिंग्स की दुकानें। एंड यहाँ की पब्लिक देखिए, क्या आपको पता है टाइम क्या हो रहा है? टाइम है सवा बारह बजे। जी हाँ, पौने बारह, साढ़े ग्यारह, पौने बारह बजे हम घर से निकले थे, खाना वाना खाकर, नमाज वमाज पढ़कर, एंड अब हम मार्केट में पहुँचे हैं। बहुत ही देर लगा because of the traffic and all. And market में पहुँचने के बाद सवा बारह, साढ़े बारह बजे भी इतनी ज़्यादा ट्रैफिक एंड इतनी ज़्यादा रश दिखाई दे रहा है, क्योंकि ये संडे का दिन था, शायद इस वजह से ज़्यादा भीड़ थी यहाँ पे। यहाँ पे देखिए मेंस के शूज़ भी आपको मिल रहे हैं only for rupees three fifty. And यहाँ पे देखिए फ्रॉक्स, ये फ्रॉक्स भी थ्री फिफ्टी में मिल रहे थे। ऐसे फिक्स प्राइस के कई सारे शॉप्स मिल जाएंगे ऑन the road आपको। और ये अल हिबा कलेक्शन, इसका वीडियो ऑलरेडी मेरे चैनल पर है, और जाइए और चेकआउट करें। और ये वाले देखिए पचास रुपये में मिल रहे थे छोटे से पंखे। और यहाँ पे है लकी कलेक्शंस, बच्चों के कपड़ों की कलेक्शन यहाँ पे बहुत अच्छी है, बहुत भीड़ दिख रही थी, इससे पता चलता है कि कलेक्शन अच्छी है। एंड यहाँ पे बाहर अगेन सौ, डेढ़ सौ, ढाई सौ रुपये का सेल लगा है। ये है वन फिफ्टी रुपीज़ जो सेट्स दिखाई दे रहे हैं, और ये है टू फिफ्टी रुपीज़। एंड यहाँ पे अगेन कुछ कपड़े बिक रहे थे, ये मुझे कुछ सेकंड हैंड ऐसे कुछ दिख रहे थे only for three hundred rupees में, और इतना भारी। एंड इसको हमने हाथ में पकड़ के फील किया तो ये फ्रेशनेस नहीं दिख रही थी। थ्री हंड्रेड में थे, तो देख कर लेना जब भी आप कपड़े लो, सेकेंड हैंड है या फर्स्ट हैंड है या कैसा है। एंड यहाँ अभी भी हम लोग femina के ही सामने का ही एक्सप्लोर कर रहे हैं, बहुत ही ज़्यादा रश है। और ये मेरी बेटी, ओके, इस बार मैंने बेटी को भी अपने साथ ले गई थी शॉपिंग के लिए, एंड रो रो के इतना बुरा हाल किया उसने। And she took that fan, that is for rupees fifty, fifty rupees में प्लास्टिक का पंखा उसने ख़रीदा। I really got very angry. चलिए आगे चलते हैं। यहाँ पे देखिए ये फुग्गे पंखे वाले की तो लॉटरी लग जाती है ऐसे रश में जब बच्चे बहुत सताते हैं। यहाँ पे देखिए बैंगल की दुकान, यहाँ बैंगल की दुकान में मुझे ये हैंगर्स बहुत ही यूनिक लगी। ये हैंगर्स जिसमें बैंगल हैंग कर सकते हो, ये भी वो भैया बेच रहे थे। यहाँ पे कुछ कुर्ती की दुकान थी, two hundred, two fifty, three fifty के डिफरेंट डिफरेंट रेंजेस की कुर्तीज़ मिल रही है। ये ये है पैलेस मॉल के बिल्कुल ही सामने की दुकान और ये मेरी बेटी बहुत ही ज़्यादा खुश होते हुए। एंड यहाँ पे देखिए कलेक्शन बच्चों का और बड़ों का भी। पैलेस मॉल में कई सारे आपको ऐसे शॉप्स मिल जाएंगे। हम यहाँ ऊपर तो नहीं जा रहे, सिर्फ स्ट्रीट शॉपिंग कर रहे हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे देखिए ऐसे हैंड बैग्स भी आपको मिल जाएंगे स्टार्टिंग फ्रॉम रुपीज़ टू हंड्रेड। ये हैंड बैग्स की कीमत कुछ साढ़े तीन सौ रुपये की थी। पूरे मार्केट में तीन सौ, साढ़े तीन सौ के ही ज़्यादा चीज़ें मिलने वाली है। तो हज़ार रुपये आप लाओगे तो सिर्फ तीन चीज़ें ही लेकर जा सकोगे, इतना याद रख लीजिएगा। यहाँ पे देखिए सिक्स हंड्रेड के ये ड्रेसेस मिल रहे थे और अगेन एक बैग की शॉप आ गई है। एंड यहाँ पे आप देख लीजिए कलेक्शन, हर दुकान का कलेक्शन अलग है। एंड ये वाली femina की सबसे पुरानी दुकान बेसमेंट में on the right hand side. And ये है Palace Mall on the right side and the left side आपको कई सारे दूसरे दुकान मिलेंगे, जैसे कि हमजा किड्स जोन। यहाँ पे जाके बच्चों के कपड़े चेक करते हैं। बच्चों के इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाली हूँ। यहाँ पे देखिए येलो वाला कितना प्यारा लग रहा था, हैंड एम्ब्रॉयडरी एंड ऑल। ढाई हज़ार का ड्रेस था, ढाई हज़ार, ओ my goodness, सिर्फ एक साल के बच्चे का ढाई हज़ार रुपये, बहुत ही ज़्यादा कीमत है बच्चों के कपड़ों की। इस बार हमारा खुद का ही आ जाता है ढाई हज़ार में। यहाँ पे देखिए बॉयज़ का कलेक्शन भी एथनिक वेयर में कितना अच्छा लग रहा है। मुझे ये ब्लैक वाला पर्सनली बहुत अच्छा लगा। तो यहाँ पे देखिए नज़दीक से आपको दिखा देती हूँ, एम्ब्रॉयडर्ड शेरवानी है ये। एंड इसके आगे आपको ऐसे क्रॉकरीज भी रोड पे मिल जाएंगे और इसी रोड पे आपको ऐसे ज्वेलरीज के भी दुकान मिल जाएंगे, जहाँ पे आपको थ्री फिफ्टी, फोर हंड्रेड से ये सेट्स स्टार्ट होते हैं। अगर आप ऐसी ज्वेलरी पहनने का शौक़ रखते हो तो आप ऐसे दुकान के अंदर जाकर ख़रीद सकते हो। हम तो अंदर नहीं जा सकते because हमें वीडियो पकड़ने कोई नहीं देता। एंड इसके आगे अगेन बच्चों की दुकान, ये वाला नायरा कट बच्चों का बहुत पसंद आ रहा था। मेरे वीडियो पे कमेंट आता है बच्चों का नायरा कट दिखाइए, तो यहाँ पे देखिए नायरा कट ही लगे हुए हैं। और ये वाले देखिए तीन सौ, साढ़े तीन सौ के अगेन ये है मिस इंडिया जो ऐसी ज्वेलरी है वन ग्राम, उसके बिल्कुल ही नीचे लगा हुआ था। मिस इंडिया का भी कलेक्शन अच्छा होता है, बट कभी मैं अंदर नहीं गई हूँ और अंदर जाऊँ भी क्यों, लेना तो नहीं है। एंड उस पर से वीडियो भी पकड़ने नहीं देते। और हम आ गए हैं ये सर्कल के पास। सर्कल के पास से आपको यहाँ से फिर और एक मार्केट लगा हुआ दिख रहा है। ओके, यहाँ पे देखिए लक्ष्मी सिल्क हाउस। ओके, इस सर्कल के पास आपको लक्ष्मी सिल्क हाउस मिलता है। हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे एंड पूरा एक्सप्लोर करके पूरा दूसरी तरफ से घूम फिर के फिर लक्ष्मी सिल्क हाउस के पास ही आकर रुकेंगे। याद रखना, लास्ट में मैं आपको वापस ये दोबारा बताने वाली हूँ। यहाँ पे देखिए पूरा स्ट्रीट मार्केट कैसा लगा है अंडरगारमेंट्स का एंड उसके आगे ऐसा शर्ट्स का एंड ऐसे फुटवेयर का, बच्चों के फुटवेयर, बड़ों के फुटवेयर एंड कई सारा ऑप्शंस यहाँ पे है। 200, 100, 250, 200 एंड ये वाले बुरखे यहाँ पे देखिए, ये वाले बुरखे इतने चमक धमक वाले बुरखे थे एंड इसकी कीमत थी सिर्फ 300। ऐसा नहीं कि कुछ डैमेज था या पुराना स्टॉक था, ये फ्रेश न्यू स्टॉक था भैया के पास। ओके, एक एक में आपको 10-10 पीस भी मिल सकते हैं उनके पास, उतना अच्छा था। और ये फिफ्टी रुपीज़ में कॉस्मेटिक्स मिल रहा था। फिफ्टी रुपीज़ की कॉस्मेटिक्स आपको मैं बताऊंगी, दूर ही रहना ऐसे कॉस्मेटिक्स से। ओके, आफ्टर ऑल चेहरे का सवाल है। ऐसा ड्राई फ्रूट्स भी मिल रहे थे यहाँ पे। एंड यहाँ मार्केट देखिए, हम जा रहे ताज होटल के तरफ यहाँ से होते हुए। अगर आप इस मार्केट आए हो तो आपको पता ही होगा। ओके, लक्ष्मी सिल्क हाउस से बिल्कुल सामने से आप निकलोगे तो आपको ताज होटल तक आप जा सकते हो। यहाँ पे देखिए थ्री फिफ्टी रुपीज़ में कितने प्यारे प्यारे सेट्स लग रहे थे। मुझे ग्रीन वाला बहुत अच्छा लगा। ओके, बट मैं ऐसे नहीं पहनती। एंड यहाँ पे देखिए, ये अगर आप होम डेकोरेशन खरीदना चाहते हो, ताज होटल के बिल्कुल ही right left hand side, no right hand side में आपको ये वाला फ्लावर वाला भी मिल जाएगा। ओके, हम जा रहे हैं ताज होटल के बाजू वाली गली से, जहाँ पे आपको मिलेगा सिलसिला। ओके, तो ये वो वाली गली है, आगे सिलसिला आपको दिखाई दे रहा होगा। यहाँ पे भी आ, ये केले की मंडी लगती है सुबह में, और शाम में ऐसे कुछ you know कपड़े सौ डेढ़ सौ में अगेन यहाँ पे भी लगा हुआ मिलेगा। कपड़े देखकर खरीदे, ओके, डैमेज ना खरीदे, पुराने ना खरीदे। अगर फिर भी आप खरीदना चाहते हो तो खरीद सकते हो। ओके, जितना मैं बता सकती थी आपको मैं बता रही हूँ। यहाँ पे रोलर वाली आइसक्रीम पता नहीं हाइजीनिक होती है या नहीं। और यहाँ पे देखिए fish bowls one fifty rupees and fishes only for rupees hundred hundred. और इतने अच्छे से बेच रहे थे, काली गोरी मच्छी जो भी लो सिर्फ सौ रुपये सौ रुपये ऐसे बेच रहे थे। बहुत ही अच्छा लगा मुझे। पता नहीं है मच्छी क्यों बेच रहे हैं रमज़ान में। एनीवेज उनका बिजनेस करने दो। यहाँ पे देखिए हम आ गए हैं सिलसिला के पास, और सिलसिला के पास भी आपको कई सारे ऐसे दुकानें मिलेंगे। और मुझे अभी तक कोई भी दुकान बंद नहीं दिखाई दे रही है। ओके, ये ऑलमोस्ट डेढ़ बज रहा है रात का, सवा एक या डेढ़ ऐसा कुछ बज रहा है। ओके, एंड यहाँ पे अभी भी पब्लिक देखिए, अभी भी दुकानें देखिए, एक भी दुकान बंद नहीं हुई है, पब्लिक थोड़ी भी कम नहीं हुई है। ओके, हम सिलसिला के सामने जो गली जाती है हम उस गली से जा रहे हैं वापस। ओके, यहाँ पे देखिए इस वाली गली में आपको बच्चों के कपड़े एथनिक वेयर टाइप के बहुत ज़्यादा मिलने वाले हैं। और इस गली से होते हुए हम आगे बढ़ेंगे और आपको क्या-क्या इस गली में आएगा मैं सारा आपको कवर कर दूंगी। यहाँ पे देखिए Naira cut, Anarkali, front open, हर चीज़ मिल रहा है बच्चों के इसमें। जो भी है आप बारगेन कर कर ख़रीदे, क्योंकि बारगेन चलता है shivajinagar market में। वेरी लेस शॉप्स जिसमें फिक्स प्राइस लिखा हुआ रहता है, otherwise 90% of the shops में बारगेन चलता है। देखकर ख़रीदे, ज़्यादातर एक्सचेंज नहीं करते ये। एंड यहाँ पे देखिए बड़ों का भी कलेक्शन, नायरा कट भी दिख रहा है यहाँ पे। एंड यहाँ पे ऐसा होम डेकोरेशन के लिए वॉचेस दिखाई दे रहे हैं, बेल्ट्स, गॉगल्स और यहाँ पे अगेन ज्वेलरीज की दुकान। अगेन हंड्रेड, हंड्रेड एंड फिफ्टी का ही सेल लगा हुआ है, हर जगह रेट सिमिलर है। ओके, यहाँ पे ये 300 के सेट्स है, ये कुर्तीज़ 400 के है। ओके, पूरा मार्केट ना फिरे, सेम ही रेट्स है, सिर्फ आपको जहाँ पे पसंद आ रहा है वहाँ पे ले लीजिए। ओके, कम ज़्यादा कहीं नहीं मिलने वाला, everybody same. Lakshmi silk house आप देख सकते हो, हम वापस आ गए हैं इसी जगह। यहाँ पर है कुछ बैग बेच रहा था ये बच्चा डेढ़ सौ तीन सौ में। ओके, then इस वीडियो का करते हैं हम ख़त्म एंड मिलते हैं अगले व्लॉग में। बट आप देख लीजिए अभी भी पब्लिक कम नहीं हुई है। ओके, बट हम थक गए हैं, अभी हम घर जाएंगे एंड बनाएंगे अगला वीडियो। मेरे चैनल पर बने रहे। Bye bye for now.